किताना आता नहीं जानता तेरा रुवाब तेरी राजनीती में दिखाना हमारे सामने मत दिखाना मैंने क्या अलती कर दी मुझे छोड़ दो मुझे जाने तो जल्दी जवाब देना क्या जवाब दूँ अब तू ही बचा मुझे एक्स्क्यूज मी अरे तुम तो कुंदापूर जाने वाले थे यहां क्या कर रहे हो को लेकिन यह मंदिर में भगवान के दर्शन करने के लिए आ गया तुम तो काम ढूड़ने के लिए गये थे ना फिर यहां क्या कर रहे हो देखो मुझसे जूट अब नेक्स्ट क्या करना है बोलो नेक्स्ट क्या करना है ससूर जी से क्या कहूं कुछ समझ में नहीं नहीं आ रहा यार यह क्या है यह क्या है यह क्या है कुंदली है हूँ है पापी इंसान इतना सब कुछ चल रहा है तो फिर देर किस बात की चलो ससूर जी से बात करते हैं अरे पापने ससुर जी इधर ही आ रहे है तो मुझे डरा ही दिया यार सच में बहुत डर रही है तो मिल गई अब उसी से कुछ दिनों में शादी भी हो जाएगी है इतना ही है हाँ इतना ही है तेरा रोज का यही गाना है कितने की है यह टेड़ी वियर तीन सो रुपे का है बहुत महेंगा है चालो तीन सो यहां से कवर होगे नमस्ते रहावन्ना क्या है थोड़े पैसे चाहिए थे तो कितने चाहिए तुझे जादा नहीं दो हजार रुपए दो हजार रुपए इतने पैसो की क्या ज़रुवत पड़ गई वो क्या है ना कि वो क qui कामकर वहो मं्निर देख रहा है ना हम Your जो आवाज यह है ना तु वह जा और गंटी बजा के आगा आगाव पैसा देने में धनी बजाने में क्या संबंद तुझे पैसे चाहिए यह ज़ब पैसे चाहिए और तो जा ना मैं दे dong τη आता हम चाहिए बस इतनी तेज भागता है तू चा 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 और स्पीड और स्पीड क्या कर रहा है चा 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 कोई फैयदा नहीं पैसे नहीं दे पाऊंगा क्यों थो एक घंटे में 140 किलो मेटर की स्पीड से भागता है वो भी पैसे लेने से पहले है एक बार पैसा ले लिया तो कितनी स्पीड से भागे का इसलिए क्योंकि तेरे पीछे मैं नहीं भाग सकता इतं置 स्पीड से कहीं और से ले जलता हूँ किसे बाला पड़ गया है लो है लो है लो है लो मैं रबना बोल रहा हूँ है लो है लो है लो यह क्या मैं जो बोलता हूँ मुझे वापस सुनाई देता है यह क्या मैं जो बोलता हूँ मुझे वापस सुनाई देता है अरे अरे यह फोन प्रोब्लम है या सिगनल प्रोब्लम है यह फोन प्रोब्लम है या सिगनल प्रोब्लम है है लो है तुम मुझे लल्लू समझता है क् तो तुझे अभी मज़ा चखाता हूं करजा दिया है मैंने और मुझे इस सिम चेंज करके चुरी से बात करना पड़ रहा है पच्छा आता है हुँँ ओ भाई एक छोटी से हेल्प चाहिए थी मैं नंबर लगा के देता हूं आपको सूरिया है कि नहीं बस ये पूछे अगर सूरिया होगा तो फोन मुझे दे दीजेगा ठीक है ओ दूसरी कोशिश चल कोई बात नहीं लुच्चा लोफर हालकट बिखारी बेवकूफ तेरे हाथ पे फोन किसने दिया है बेग इस हेलो ट्यून को सबस्क्राइब करने के लिए घर छोड़कर गली घूमने वाले लोफर तेरे घर पे बेबी और बच्चे नहीं है क्या जो इस तरह रास्ते के औरतों को छेड़त रहे है दुघे अच्छा कर बनेगे इस हेलो ट्यून को सबस्क्राइब करने के लिए पांच दबाईे क्यों मामा किसने तुम्हें मेरा नंबर दे दिया उसको यहां लेकर आओ हम सब उसके साथ मेलकर बैड बॉल खेलेंगे इस कॉलर टून को सब्सक्राइब करने के लिए नौ तब आईए कमीने नालाए क्या हुआ सुबा सुबा मैं ही मिला तुझे हमारी तरफ से इतने डिटेस देने के बाउजदब कोई रिप्लाइ नहीं आया फिर से सुनने के एबर और तो अब तेरा फोन ही नहीं आएगा कि लेट होने के लिए माफी चाहता हूं साब मीटिंग में काफी लोग आये हुए थे इस वज़े से लेट हो गया थोड़ा हाई कमांड वालों से टेंशन लेने की कोई ज़रुरत नहीं है सब मैं समाल लोंगा अपनी जगह है हम ही बैठेंगे वहाँ आये आये बैठिये मैं यही चाहता हूं बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने वैसे आपकी जिगह कोई नहीं ले पाएगा मगर इस बार टिकेट रवी शंकर को देना चाहिए सोच क्या रहे हैं सब लोग मिल करके इस बार उने ही जिता ही है तीस सालों से मैंने इस पार्टी के लिए मेहनत के पिछले तीन इलेक्शन्स में मैं ही जीत रहा हूं सीटिंग एमेले हो मैं मुझे समझ भी नहीं आ रहा है कि एक गुंडे को आप लोग सीट क्यों देना चाहते हैं कह चुके मैट जाओ देखो यह हाई कमान का ओडर है क्यों बाई तुम अकेले ही आगे बढ़ना चाहते हूं पार्टी में दूसरे लोग नहीं है क्या उनको भी तो चांस मिलना चाहिए ठेक है हम सब को चांस देंगे लेकिन पार्टी के लिए काम करने वाले को ही तब जो ठवा के बाहर फेग दूगा ठीक है जा रहा हो मैं लगता अब इस पार्टी को मेरी ज़रूरत नहीं रही है एई देखो इलक्षन के होने तक किसी भी तरह के खून खराबे को मैं बरदाश्ट नहीं कर सकता इसलिए साउधान इसे कुश मत करना यह बताओ मेरा कर्जा कब चुका आने वाले हो अरे यार थोड़ा प्रोब्लम है हां हां ए भाई लव है क्या कोई आइडिया होगा तो दोना लिफ्ट मांगने के लिए सुर्फ तो गारी का इंतिजार नहीं किया जाता कोई भी गारी आये उस पर चड़ जाओ तेरा अर्में बत्ती सीमत दिखाओ पहले जाके ड्राइविंग सीखो आप इभी ठल हो क्या हां आपको यह देने के लिए बोला है तुझे किसने बताओ मुझे यह बीमारी है रोक ए रोक तेरी सब मैं कम इन यह पकड़ो इसके मुझे पांच कॉपी निकाल के दे देना जिरॉक मशीन में प्रॉब्लम है ओ जब दिल को प्रॉब्लम हो सकती है तो मशीन के प्रॉब्लम कौनसी बड़ी बात है ठीक है मुझे पांच कॉइन दे दो जेंटली फोन करना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस रिंग बज रही है कट कर दिया हूं फिर से करूंगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस वापस कट कर दिया यह क्या कर रही है लेकिन मैं भी छोड़ूंगा नहीं इतना गुसा किसलिए सुन्दर सी हसीना के चहरे पे हाई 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 और मैं भी किसी दूसरे से बात करने जिसे एक्टिंग करूंगा और सब को लोगेगा हम किसी और से बात कर रहे हैं किसी और से क्या, तुम कौन हो, मुझे तो यह भी नहीं पता अरे जानू तुम तो मेरा पुराना प्यार हो तुम्हें देखते ही मेरा दिल पिखल जाता है ये भगवान प्लीज मुझे दुबारा कभी भी फोन मत करना ओहो अब इसके लिए भगवान को क्यों याद करना जस्ट रिलाक्सिंग एंड टॉकिंग ओहो माइ फादर इस अरे क्या बात है क्या करूं कि सुबह से आपके घर के पास ही बैठा हूं मेरी परस्तिती बिल्कुल ठीक नहीं है मेरी वीवी ऑस्पिटल में पड़ी है तुम्हारे भाई ने मुझसे पैसा लिया लेकिन वो दे नहीं रहा है अपने भाई से पैसा दिला दो या फिर मुझे जहर दे दो छोड़ा सा अरे रिप ऐसी वात है क्यों करते हो मैं तुम्हारी परिस्तिती समझ सकता हूं देखो मैं कुछ विवस्था करता हूं कि तुम परिशान मत हो हूं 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 है कि अपने भाई से पैसा दिला दो या फिर मुझे जहर दे दो थोड़ा सा सुनो यह पांसो रुपए डब्बे के अंदर डाल दो ऐसा क्यों तुम डालो ना लेकिन क्यों पैसे जमा करके धूमधाम से शादी करवाना चाहते हो अरे नहीं मैं अपना खुद का एक रिकवरी ओफिस खोलना चाहता हूं इसलिए तुम ही इसकी शुरुवात करो तो अच्छा होगा ओ सच में यहाला तुम्हारे यह डबा जल्दी से भर जाए फिर तु कि महारी शादी हो जाए अलो सूरिया का भाई सब का करदा होता आ रहा है अच्छा तुम जल्दी आजाओ क्या बोल रहे हो सच में मैं अभी आता हूं क्या बोल रहे हो सच में कितने चालाग लोग है पैसे लेने के लिए इतने पहले आ गैं कुछ भी हो पैसे खतम नहीं होने चाहिए नहीं तो मैं फस जाओंगा आपका कितना है दो सो पचास मेरा दो हजार मेरा दो हजार यह लो मेरा साथ सो पचास धन्यवाद मेरे पांच उरुब है यह पकड़ो एक तो हाँ यह रीचे थैंक यू धन्यवाद भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपके इस काम से आपको बहुत पुन्नी मिलेगा आपने अपने भाई का कर्जा अपने हाथों से चुकाया है आप देवतार समयान है अब मैं किसी को भी पैसे दूंगा तो आपकी गैरेंटी से ही दूंगा चलता हूं मैं हेलो मैंने सुना है तुमने उसका करजा चुकाया है हाँ ससुर जीव अब मैंने चुकाऊंगा तो और कौन चुकाएगा अपने फ्यूचर के बारे में सोचा है तुमने मेरी बेटी के फ्यूचर के बारे में सोचा है क्या खुद का बिजनर शुरू करने वाला पैसा तुम क्या किया तुमने ऐसा कोई करता है क्या वहाई होने के नाते उसका करजा चुकाना भी तो मेरा फर्ज है ससुर जी वह जहाँ काम कर रहा था अगर वहाँ एक साल और किया होता तो उसका पर्मोशन भी हो गया होता मैं अकेला हूं इसलिए उसे बुला लिया था भी ना कारण किसमत उसके साथ नहीं दे रहे अगर उसने कहीं पैसा और इन्वेस्ट किया होता, तो सचुर जी आज की स्थिती बिल्कुल अलग होती, अरे बाई मैं ऐसा तो नहीं कह रहा, सचुर जी आप उसकी चिंटा मत करिये, वो मेरा भाई है, एक नएक दिन वो जरूर कुछ करेगा क्या हुआ ऐसे उदास क्यों दिख रहे हो भाईया दरसल मेरा बिजनेस कुछ गड़बढ हो गया है तो सॉरी मैं आपके साथ आना चाहता हूँ देख मैं तुझे प्रेशर नहीं देना चाहता तुम आरमी से आये हो बिजनेस करने गया और लॉस हो गया बिजनेस में लॉस और प्रॉफिट होता ही रहता है तुझे इन सब का अनुभा होना चाहिए इसलिए इतने दिनों से मैं खामोश था थैंक्स मैं आपके साथ हाँगा तो आपको क्यो तकलिफ नहीं होगी ना अरे तकलिफ किस बात की तुम आओगे तो मेरी हेल्फ ही हो जाएगी चलो आजो बैठो देखो एक घर और बचा है मैं वहाँ से ले के आता हूँ तुम जाओ वहाँ ठीक है भाईया हाँ बुलो रामा तुम जड़ा अभी मेरे घर पे आपाओगे क्या ठीक है आ रहा हूँ इसके पास भी अभी चन होगा हाँ चलो चलो मेरे बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब यहां रवी शंकर कौन है बाई रवी शंकर जी कौन है क्या काम है उनसे मुझे उनसे ही बात करनी है बात क्यों मुझे बताओ क्या काम है उन्होंने पचास दाक रुकिया लोन लिया ठा एक साल हो गया पर एक पैसा भी नहीं दिया मैं रिकवरी करने कर लो कर लो कर लो कर लो कि तुम पैसे भरो गया नहीं बता दो नहीं तो कानून के हिसाब से कहां आकर केस के सामने क्या बात कर रहा है तिरह दिमाग ठिकाने पर है ना देखो भाई चुक चाप से करजा वापस कर दो कहा भे तुने पूर्ण भाइब उसे चोड़ तो क्यों डर्र लग रगरा था नहीं सुर्या सुर्या उसे छोड़ तो छोड़ तो क्या डर लग रहा है क्या तेरे लिए डर नहीं लग रहा है उसके लिए डर लग रहा है कि क्या होगा चल आजा भाईया आप बाहर खड़े रहो इसे खात मु करदो आज इसे छोड़ना नहीं हमारे अड़े पर आया है आज जो